Hello everyone, welcome to Study IQ PCS. This is Manish Shrivastava. जैसा कि आपको पता है, दिन के दो बजे एक इंपॉर्टेंट सेशन लेकर हमारी टीम आती है, जिसमें हम जनरल स्टडीज़ के अलग अलग सब्जेक्ट्स को यहाँ पर स्टडी करते हैं, जिसमें आपका कभी हम फिजिक्स, कभी हम लोग जो है इसके अंदर आपका History पढ़ते हैं, कभी science and technology का पार्ट पढ़ते हैं, कभी जो है हम लोग इसमें Geography की क्लास लेते हैं। तो ट्यूसडे के दिन जो सेशन होता है, ट्यूसडे का जो सेशन है उसमें हम लोग क्या डिस्कस करते हैं, तो ट्यूसडे के सेशन के दिन हमारा होता है science and technology. तो आज हम लोग लेकर आए हैं science and technology, और science and technology के अंदर क्या पढ़ने वाले हैं हम, तो science and technology का एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है जो आज हम स्टडी करेंगे, जिसका नाम क्या है, तो इसका नाम है जीपीएस। तो यहाँ पर एक चैप्टर पढ़ने वाले हैं हम, जिसको हम डील करेंगे आज, दैट इज जीपीएस। तो जीपीएस को बहुत अच्छे से देखते हैं, Global Positioning System. तो जीपीएस को अच्छे से पढ़ेंगे। जीपीएस क्या है, तो जीपीएस आपका आज की डेट में जैसे आप गूगल मैप यूज करते हैं तो वहां पर आप किसी एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं, मान लिया जाए आप ए पॉइंट से बी पॉइंट जाना चाहते हैं, तो वो आपको अलग-अलग रास्ते दिखाएगा, कभी कहीं से घुमाकर दिखा देगा कि ए, ए रास्ता है, एक रास्ता कोई यहाँ से बता देगा। तो ये जो रूट्स हैं, इन रूट्स को जो है एक तरीके से उनकी पोजीशनिंग करना, नेविगेशन करना, निगरानी रखना, इस जो मेथड होता है इसको कहा जाता है जीपीएस। तो आज हम इसी जीपीएस के बारे में अच्छे से क्लैरिटी लेंगे कि भाई जीपीएस होता क्या है एक्चुअल में। तो जीपीएस के अंदर अगर हम कंसिडर करें तो जीपीएस जो है, जो है एक सिस्टम है, इसको शुरू करेंगे। और उससे पहले जो है, अगर आपको कोई भी डाउट्स है तो इन सोशल मीडिया हैंडल्स पे मुझसे जुड़ सकते हैं, इस लेक्चर की पीडीएफ यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। अब देखिए जीपीएस की बात हो रही है। जीपीएस जो होता है आपका सैटेलाइट से जुड़ा हुआ होता है। मतलब सैटेलाइट क्या करती है, सैटेलाइट किसी भी चीज़ पर निगरानी रखती है। मान लिया जाए आपकी कार है या आप कहीं पर ट्रैवल कर रहे हैं, तो आपके ऊपर ये सैटेलाइट क्या करेगी, एक सर्विलियंस रखेगी। एक सर्विलियंस का मतलब एक निगरानी रखेगी, और ये जो इंफॉर्मेशन है यहां से तो कैरी करेगी, वापस इसके पास आकर एक डेटा सेंटर को प्रोवाइड कर देगी, और ये आपकी पोजीशन को हमेशा बताती रहेगी आप कहां पर हैं, किस तरीके से हैं। तो ये जो चीज होती है इसको कहा जाता है जीपीएस। इसका फुल फॉर्म क्या है, तो Global Positioning System. अब देखिए इसके अंदर अगर हम कंसिडर करें कि Global Positioning System क्या होता है, जीपीएस क्या होता है, तो जीपीएस में अगर हमारी बात होगी तो ये जो चीज़ है, हमने लास्ट सेशन में एक टॉपिक पढ़ा था जिसका नाम था रिमोट सेंसिंग। अब रिमोट सेंसिंग में क्या होता है कि बिना किसी के कांटेक्ट में आए इंफॉर्मेशन को गैदर करना होता है।
तो रिमोट सेंसिंग में भी एक काम सैटेलाइट का क्या है, जीपीएस का है। लेकिन रिमोट सेंसिंग में बहुत सारी चीजें, किसी जगह की मौसम की जानकारी के बारे में पता करना है, कहीं अर्थक्वेक आ गया तो उसके बारे में पता कर रहे हैं, भूकंप के बारे में पता कर रहे हैं, तो वो एक ब्रॉड कॉन्सेप्ट है जिसमें बहुत सारे एस्पेक्ट्स को हम देखते हैं। लेकिन जब हम यहाँ पढ़ते हैं तो यहाँ पर हम किसी भी चीज़ की पोजीशन की बात करते हैं, किसी भी चीज़ का लोकेशन की बात करते हैं कि वो पोजीशन के हिसाब से किस जगह पे मूव कर रहा है, वो चीज़ हो जाती है जीपीएस। तो जीपीएस क्या है? GPS is a short term, मतलब आपका जो रिमोट सेंसिंग है, रिमोट सेंसिंग के बहुत सारे काम हैं। उन रिमोट सेंसिंग के बहुत सारे कामों में अगर हम माने तो एक काम उसका क्या है, जीपीएस का भी है कि किसी चीज की निगरानी रखना, किसी चीज की पोजीशंस को ट्रैक करना, नेविगेट करना, सर्विलियंस करना, वो हो जाता है जीपीएस। अब ये जीपीएस तो आप लोग बहुत अच्छे से जानते हैं, लेकिन ये जीपीएस एक्चुअल में कैसे डेवलप हुआ? तो सबसे पहले जो जीपीएस था इसको यूएस ने डेवलप किया था। आज इंडिया का खुद का जो है एक जीपीएस सिस्टम है जिसको हम नाविक भी बोलते हैं, उसके बारे में भी समझेंगे। इसके अलावा बहुत सारे देशों ने अब अपना जीपीएस सिस्टम डेवलप कर लिया, लेकिन जो सबसे पहले किया था वो किसने किया था? यूएसए ने किया था, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने किया था। और ये सबसे पहले किसमें यूज होता था? डिफेंस में यूज होता था। तो सैटेलाइट्स जो हैं हमारे देश के ऊपर निगरानी रखें और किसी भी चीज के बारे में आपको करेक्ट जो है उसकी पोजीशन बताते रहें, उस सिस्टम को आप क्या बोल देते हैं, उसको जीपीएस सिस्टम कह देते हैं। तो ये सिस्टम जो है इस तरीके से आपका वर्क करता है। तो जीपीएस के अंदर अगर हम बात कर रहे हैं तो भाई कौन सी चीज है, एक सैटेलाइट है, कोई ना कोई चीज है जि-, जो जिससे जिसका आप सिग्नल सैटेलाइट तक पहुंचाते हैं और उसकी पोजीशन को ट्रैक करते रहते हैं। तो देखा जाए तो इसकी डेफिनेशन क्या बनेगी, फुल फॉर्म तो आपको पता चल गया कि भाई इसका फुल फॉर्म जो है Global Positioning System है जीपीएस का। इसमें एक चीज जो कंपोनेंट है वो है सैटेलाइट, और सैटेलाइट के साथ साथ आप अर्थ के ऊपर पूरी तरह से क्या कर रहे हो, सर्विलियंस रख रहे हो, निगरानी रख रहे हो, और इस चीज को आप किसी दूसरे डिवाइस में ट्रैक भी कर सकते हो। जैसे मान लिया जाए आपने अपनी लोकेशन किसी और को दे दी और आप जो है वो आपको ट्रैक कर पा रहा है, तो आप जैसे जैसे अपनी पोजीशन चेंज करोगे वो आसानी से आपको देख पाएगा। तो ये जो चीज है, ये जो सिस्टम है, दैट इज जीपीएस। तो जीपीएस में कोई दूसरा व्यक्ति आपकी आसानी से निगरानी रख सकता है या कोई भी चीज उसको ट्रेस कर सकती है। जैसे कि कोई ट्रेन है, उस ट्रेन को ट्रेस करने के लिए आजकल जीपीएस को यूज किया जा रहा है, या आप, आप कोई बस है तो बस के आजकल कई जगहों पे टिकट्स ऐसे हो गए हैं कि बस का एक ट्रैकिंग जो है लिंक डेवलप हो जाता है, उसको आप जीपीएस से ट्रैक कर लो, ये बस कहाँ तक पहुंची है, कित-, कितनी लोकेशंस को कवर कर रही है, कितने किलोमीटर दूर है, किस स्पीड में चल रही है, ये सारी चीज़ें भी आप जीपीएस से कर लेते हैं। तो भाई जीपीएस जो है Global Positioning System है, इसका फुल फॉर्म पूछा जा सकता है। इसके अलावा कॉल्ड नव स्टार, इसका जो ओरिजिनल नेम है वो उसको navigation system timing and ranging कहा जाता है। फिर हमने इसका नाम जो है जीपीएस रख दिया गया है। It is a space based navigation system. ये कहां से मॉनिटर हो रहा है? स्पेस में। तो स्पेस में एक सैटेलाइट है जो इन सारी चीजों के ऊपर नजर रख रही है। Good afternoon everyone.
देखिए ध्यान से, तो देखिए इसमें क्या बोला जा रहा है कि स्पेस बेस्ड नेविगेशन सिस्टम है that provides location and time information in all weather conditions. ये सारे मौसम्स में जो है हमको ये जानकारी देती रहती है, एनीवेयर और near the earth where there is an need of this. मतलब हमें कहीं पर भी अर्थ के पास हो, अर्थ से दूर हो, ये सारी चीज़ें हमें पता करके बताती रहती है। और किसी भी जगह पे जो है हमको कहीं पर किसी लोकेशन को ट्रेस करना है, नेविगेट करना है, सर्विलियंस करना है, तो वहां पर ये सिस्टम डेवलप होता है। सबसे पहले मैंने बताया कहाँ डेवलप हुआ, तो यूएसए में डेवलप हुआ। तो इसमें जो है एक ना एक चीज होगी जो आपको, मतलब एक ट्रैकिंग पॉइंट होगा आपका, मतलब किसी ना किसी चीज को आप ट्रैक कर रहे होंगे और इसको ट्रैक करने के लिए आपकी सैटेलाइट्स होंगी। तो अर्थ को पूरा का पूरा ट्रैक करने के लिए बहुत सारी सैटेलाइट्स का सिस्टम होता है जो अपना यहाँ से इंफॉर्मेशन लेकर नेटवर्क्स को प्रोवाइड करता है और उससे आप कोई दूसरे डिवाइस में, किसी दूसरे कंप्यूटर में, लैपटॉप में या कोई भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस में उस चीज़ को आसानी से ट्रेस कर सकते हो। इस सिस्टम को कहा जाता है जीपीएस सिस्टम। अब देखा जाए तो इसके बारे में अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको दिख रही है बहुत सारी सैटेलाइट्स होती हैं, तो मल्टीपल सैटेलाइट्स मिलकर अर्थ के किसी ना किसी जगह को जो है ट्रेस कर रहे होते हैं। जिसको ट्रेस कर रहे होते हैं उसको कहा जाता है यूजर सेगमेंट। तो सैटेलाइट इसकी पोजीशन लेगी और ये इंफॉर्मेशन कहाँ पहुंचा देगी, अर्थ के ऊपर एक कंट्रोल रूम में कि भाई ये चीज़ यहाँ पर है। जैसे कि आजकल बहुत सारे जैसे टैक्सी जो सर्विसेज आ गई हैं, जैसे ओला हो गया, उबर हो गया, तो उनका भी पूरा नेविगेशन होता है कि उनके कंट्रोल रूम से ट्रेस किया जा सकता है कि भाई ये कितना टाइम लग रहा है। या फिर आजकल आप ऑनलाइन जो है फूड डिलीवरी सिस्टम जो है, चाहे स्विगी हो, जोमैटो हो, इनमें भी देखेंगे तो आपको आसानी से चीज़ें दिखती हैं कि भाई उसने कहाँ, मतलब जो आपका एग्जीक्यूटिव है वो कहाँ तक पहुँचा है, फूड डिलीवरी काउंटर तक पहुँचा है कि नहीं पहुँचा, आपके घर आने में कितनी देर है। तो ये सारी चीज़ें किससे की जा रही होंगी, तो जीपीएस से ही की जा रही होंगी। तो जीपीएस इस तरीके से पूरा ट्रैक रखता है अर्थ के ऊपर ही, अर्थ की चीजों का ही, लेकिन अर्थ पे रहते हुए नहीं, अर्थ के दूर जो है पार्ट जिसको स्पेस सेगमेंट कहा जाता है, इसको यूजर सेगमेंट कहा जाता है। तो इसके अंदर जीपीएस के अंदर तीन सेगमेंट काम करेंगे। एक होगा यूजर सेगमेंट जिसकी निगरानी रखी जा रही है, दूसरा होता है स्पेस सेगमेंट जिससे निगरानी रखी जा रही है, और तीसरा होता है कंट्रोल सेगमेंट जिसको ये सारी निगरानी की खबर भेजी जा रही है। तो मतलब एक तो कोई ना कोई यूजर होगा जिसके बारे में आपको पोजीशन के बारे में पता करना होगा कि मान लिया जाए हमको किसी एक डिलीवरी बॉय के बारे में पता करना है कि वो डिलीवरी बॉय रेस्टोरेंट तक पहुंचा है कि नहीं पहुंचा, तो उस पर नजर रख रही है कौन, ये सैटेलाइट। और ये सैटेलाइट डेटा इकट्ठा कर करके किसको दे दे रही है, कंट्रोल सेंटर को, और फिर कंट्रोल सेंटर सारे जगह पर इंफॉर्मेशन को जो है भेज रहा है। तो हम अपने फोन में भी उसको आसानी से डिटेक्ट कर पा रहे हैं कि वो जो डिलीवरी बॉय है वो कहाँ तक पहुंचा है, कितनी देर में वो हमारे पास आ जाएगा, हमारा फूड कितनी देर में आ जाएगा। तो यहाँ पर तीन सेगमेंट काम करते हैं, एक यूजर हो गया, एक जो दूसरा हो गया वो स्पेस जो सैटेलाइट होगी, और तीसरा कंट्रोल सेगमेंट जो ग्राउंड स्टेशन होता है। तो इस तरीके से ये तीन चीजें मिलकर जीपीएस काम करता है।
तो इसमें अगर हम बात करें कि भाई जीपीएस को क्या बोला जाए तो Global Positioning System जो था, मैंने आपको बताया सबसे पहले कहाँ डेवलप हुआ था, तो यूएसए में डेवलप हुआ था और डिफेंस पर्पस के लिए यूज किया गया था, department of defence. And it uses between 24 to 32 medium earth orbit satellite. और इसने कितने 24 से 32 सैटेलाइट्स का यूज करते थे पूरे अर्थ को ट्रेस करने के लिए। तो सबसे पहले डिफेंस सिस्टम जो यूएसए का था उसने इस चीज को यूज किया और उसमें एक जगह की पोजीशन को पूरी तरह से देखने के लिए, मतलब अर्थ को पूरा कवर करने के लिए 24 से 32 मीडियम अर्थ ऑर्बिट्स का यूज करते थे that transmit precise microwave signals. और उनसे जो सिग्नल निकलता था वो कौन सा सिग्नल था, वो माइक्रोवेव सिग्नल हुआ करता था। तो ये चीज याद रखेंगे। और this enables receiver to determine their current location, time, velocity. इसके अलावा the GPS satellites are maintained by United States Air Force. तो यहां पर जो था सबसे पहले हम यही बात कर रहे हैं कि भाई यूएसए ने इस सिस्टम को यूज किया। कहां पे यूज किया, तो डिफेंस जो डिपार्टमेंट था उनका वहां पे यूज किया गया था और उनको पूरा मेंटेन कौन करता था, यूनाइटेड स्टेट्स एयरफोर्स। तो देख लीजिए Global Positioning System जिसको आप जीपीएस कह रहे हैं, संयुक्त राज्य अमेरिका के रक्षा विभाग द्वारा विकसित किया गया था और ये 24 और 32 मध्यम पृथ्वी कक्षा उपग्रहों का उपयोग करता था जो सटीक माइक्रोवेव सिग्नल संचारित करते थे। और ये जीपीएस रिसीवर्स को उनकी वर्तमान स्थान मतलब पोजीशन, लोकेशन, टाइम और वेग का निर्धारित करने में सक्षम बनाता है। जीपीएस उपग्रहों का रखरखाव संयुक्त राज्य वायुसेना द्वारा किया जाता है। जैसे आज भी अगर आप देखेंगे कि आपने मान लिया जाए कि अपने घर से किसी पॉइंट की लोकेशन सर्च करी तो वो आपको बता देगा यहाँ पे ये लोकेशन है 5 किलोमीटर, इसमें जाने में आपको लगेंगे 20 मिनट, इसके दो रूट्स हो सकते हैं, एक रूट से आपको 25 मिनट लगेगा। तो ये सारी चीजें काउंट कौन कर रहा है, ये सैटेलाइट्स ही काउंट कर रही हैं कि भाई इस जगह से इतने जगह जाने में इतना टाइम लगता है, इतना जो है इसके बीच में डिस्टेंस है, इससे पहले जो यूजर गए थे उनको इतना टाइम लगा था, इतना ट्रैफिक होता है इस टाइम पर। तो ये सारी इंफॉर्मेशन वहां से गैदर कर ली जाती है। इसके अलावा जो और भी देश हैं जो इस सैटेलाइट सिस्टम को यूज कर रहे हैं वो कौन-कौन है, तो एडिशनल कंट्रीज में सबसे पहले तो यूएसए ने डेवलप कर लिया। अब यूएसए के बाद रशिया जो था, जैसे मैंने आपको बताया था स्पुतनिक सबसे पहले किसने, रशिया ने की थी। तो वही जब सैटेलाइट नेविगेशन की बात आई तो जीपीएस में सबसे बाजी मार गया कौन, यूएसए। फिर रशिया ने अपना भी जो है निकाला जीपीएस सिस्टम जिसको कहा जाता है GLONASS, global navigation satellite system. इसके बाद यूरोपियन यूनियन भी अपना लेकर आ गए। तो यूरोपियन यूनियन का जो था उसका नाम था Galileo, global navigation satellite system. तो रूस का जो था ग्लोनास था, ग्लोबल नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम। इसके अलावा यूरोपियन यूनियन, यूरोपियन यूनियन जो है अब इसमें ब्रिटेन नहीं आता है। ब्रिटेन जो है अभी कुछ सालों पहले आपने सुना होगा एक टर्म बहुत ज्यादा यूज किया जाता था, ब्रेग्जिट। ब्रेग्जिट का मतलब था ब्रिटेन जो है इससे एग्जिट कर चुका है, तो ब्रिटेन इसके अंदर नहीं आता यूरोपियन यूनियन के अंदर, ये चीज याद रख लेंगे। ब्रिटेन का मतलब क्या होता है, तो ब्रिटेन का मतलब तो आपको सबको पता है, जिसमें इंग्लैंड आ जाए, इसके अलावा इसमें स्कॉटलैंड आ जाए और वेल्स आ जाए, इन तीनों को मिलकर हम क्या कहते हैं, ब्रिटेन कहते हैं। और जब इसमें नॉर्दर्न आयरलैंड मिल जाता है तो ये बन जाता है यूनाइटेड किंगडम। तो ब्रिटेन का एग्जिट हो चुका है किससे, यूरोपियन यूनियन से। तो यूरोपियन यूनियन का भी है यूरोपीय संघ, जिसको गैलीलियो कहा जाता है, वैश्विक navigation satellite system, global navigation system. China ने अपना बनाया हुआ है जिसको बेडू नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम कहा जाता है। और जापान का जो है QZ, quasi zenith satellite system. तो जापान का अर्ध zenith satellite system, navigation satellite system, Beidou और गैलीलियो और ग्लोनास, ये किसके हैं? तो ये सारे जो हैं वो आपके रशिया की बात करी, यूरोपियन यूनियन की बात करी, जापान की बात करी और हमने चाइना की बात करी। तो ये देश अपने नेविगेशन सिस्टम डेवलप कर चुके हैं। लेकिन सबसे पहले कौन ने किया? तो सबसे पहले किया है यूएसए ने। इसके अलावा इंडिया भी इसमें आ चुका है और इंडिया का भी नेविगेशन सिस्टम है जिसको थोड़ी देर में हम देखते हैं। तो देखा जाए तो भाई हम बात करें तो इसमें होता क्या है, तो हमने यहाँ पर बात करी तीन सेगमेंट की। एक चीज होती है जिसकी निगरानी रखी जा रही है, जिसकी लोकेशन पता की जा रही है, उसको तो आपने क्या कह दिया, यूजर सेगमेंट कहा जाता है। जिससे किया जा रहा है उसको स्पेस सेगमेंट कहा जाता है। और मैंने तीसरा आपको बताया कि भाई एक कंट्रोल सेगमेंट होता है। ये तीन सेगमेंट मिलकर काम कर रहे होते हैं। लेकिन जो यूजर सेगमेंट है, ये यूजर सेगमेंट कोई व्यक्ति हो सकता है, उसकी कार हो सकती है, उसकी कोई बस हो सकती है जो कि मूव कर रही है, जिसका आपको पता करना है। तो यहां पर जो स्पेस स्टेशन है वहां पर कौन काम करेगा, सैटेलाइट काम करेगी। इसके अलावा यहाँ पर एक जीपीएस ट्रैकर होगा जो उस डिवाइस में लगा होना चाहिए। जैसे कि अगर किसी चीज़ को ट्रैक करना है तो आपके पास जीपीएस ट्रैकर होना चाहिए। जैसे आजकल कई जगहों पे इस तरह के सिस्टम आ रहे हैं कि आप अपने व्हीकल्स में एक जीपीएस ट्रैकर लगा लें कि कभी आपकी गाड़ी चोरी भी हो जाएगी तो वो सैटेलाइट के अंडर नेविगेट हो जाएगी और आप उस गाड़ी को ढूंढ सकते हैं। तो एक जीपीएस ट्रैकर होता है, वो जीपीएस ट्रैकर जो है सैटेलाइट को भी इंफॉर्मेशन पहुंचाता है, साथ साथ सेलुलर नेटवर्क को भी पहुंचाता है, और वो सेलुलर नेटवर्क पूरे सर्वर को पहुंचा देता है, जिससे वो आसानी से ट्रेस होती रहती है। तो ये तीनों सेगमेंट मिलकर इस तरीके से काम करते हैं। इसके अलावा अगर हम जीपीएस सैटेलाइट सिस्टम की बात करें तो 31 satellites that currently make up the GPS space segment. तो हमारे यहाँ वर्तमान में 31 सैटेलाइट जो हैं वो स्पेस में रहती हैं और पूरी तरह से जीपीएस की इंफॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करती हैं, are orbiting the earth about twelve hundred, twelve thousand miles above us. तो ये जितनी भी सैटेलाइट्स हैं लगभग 12,000 मील ऊपर ऊंचाई पर रहकर लगभग 31 सैटेलाइट अर्थ के आसपास घूमती रहती हैं और आपको प्रिसाइज इंफॉर्मेशन पूरे समय प्रोवाइड करती रहती हैं। And these satellites are constantly moving, making two complete orbits in less than 24 hours. तो 24 घंटे से 24 घंटे के अंदर दो बार घूम जाती हैं पूरे अर्थ को।
एक सैटेलाइट। और ऐसी कितनी सैटेलाइट है? इकतीस सैटेलाइट। तो भाई अर्थ के आसपास एक सैटेलाइट है जो 24 घंटे में दो चक्कर लगा ले रही है, कोई सैटेलाइट इस तरीके से लगा रही है, कोई इधर से लगा रही होगी, तो इस तरीके से पूरे अर्थ को कवर करती रहती हैं ताकि हर तरह की किसी भी चीज़ की पोजीशंस को आसानी से ट्रेस कर लिया जाए। इसके अलावा अगर हम बात करेंगे तो ये बताया जा रहा है they travel at a speed of रफली 7000 माइल्स एन आवर, और ये 7000 मील प्रति घंटे की रफ्तार से चलती हैं। Small rocket boosters keep each satellite flying on the correct path. इनके साथ क्या होता है, एक रॉकेट भी लगा होता है, एक स्मॉल रॉकेट लगाया जाता है कि ये सही पाथ में घूमती रहे। इसके अलावा इनमें बोला जाता है कि इनको एनर्जी कहाँ से मिलती है, तो इनको एनर्जी मिलती है सन से। तो सन की निगरानी में रहती हैं, सन से पूरी सोलर एनर्जी लेती हैं और उससे चलती रहती हैं। अब आप बोलेंगे सर कभी सन नहीं आएगा तो क्या होता है, तो कई बार ऐसी कंडीशन होती है जैसे सूर्य ग्रहण पड़ गया, तो उस समय जब इनको सन की रेज नहीं मिल रही होती है तो इनके अंदर ट्रांजिस्टर्स होते हैं, बैटरीज होती हैं, ये उससे ऑपरेट कर लेती हैं कि कुछ समय के लिए टेम्पररी काम कर सकती हैं। तो वर्तमान में जीपीएस स्पेस सेगमेंट बनाने में इकतीस उपग्रह हैं और हमसे लगभग 12000 मील ऊपर पृथ्वी की ओर परिक्रमा कर रहे हैं, और ये उपग्रह लगातार घूम रहे हैं, 24 घंटे से भी कम समय में दो पूर्ण कक्षाएं बना रहे हैं और वे लगभग 7000 मील प्रति घंटे की गति से यात्रा करते हैं और रॉकेट बूस्टर इनको एक दिशा प्रदान करता रहता है। इसके अलावा अगर हम इंडिया के टर्म्स में बात करें तो इंडिया के टर्म्स में याद रखेंगे जो इंडिया का है, जैसे बेडऊ आ जाएगा तो आप चाइना का बता देंगे, ग्लोनास बता देंगे तो वो रशिया का हो गया है। इसके अलावा जो ग्लोबल जिसको गैलीलियो नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम कहा जाता है वो किसका है, तो वो यूरोपियन यूनियन का है। इसके अलावा हमने जापान की भी बात कर ली जो क्वासी जेनिथ है, तो ये सबके नाम आपको पता है। ऐसे ही इंडिया का आपसे पूछ लिया जाए तो इंडिया का जो है वो I R N double S है, जिसका नाम अभी बदल कर क्या कर दिया गया है, नाविक। अब ये नाविक क्या है, तो ये जो नाविक का मतलब है भाई national navigation Indian constellation, navigation of Indian constellation करके इसको नाविक नाम दे दिया गया है। तो इसका पुराना नाम क्या था, तो इसका पुराना नाम था I R N double S, मतलब Indian regional navigation satellite system. तो इंडियन रीजनल सैटेलाइट सिस्टम ये हमने भी डेवलप कर लिया है और ये जो है इसी को नाम क्या दे दिया जा रहा है, नाविक। तो पहले हम यूएसए को पैसा देते थे जीपीएस का यूज करने के लिए, लेकिन हमने खुद अभी डेवलप कर लिया है और इसको हम बहुत तेजी से जो है इसका एक्सपेंशन कर रहे हैं कि हम दूसरे देशों को भी ये जीपीएस सर्विस प्रोवाइड कर सकेंगे कम पैसों में। तो इसमें वही है, सैटेलाइट सेगमेंट है, मतलब स्पेस सेगमेंट है जिसमें सैटेलाइट यूज की जाती है। तो ये क्या करेगा, provide India assured navigation service for vital civilian military application without having depend on other country. तो हमारी जो आत्मनिर्भर भारत की जो चीज़ है उसके ऊपर ये काम करने में काफ़ी मददगार है, जिसको आई आर एन एस कहा जाता है, नाविक के नाम से भी इसको जाना जा रहा है, जिसमें नेशनल आपका नेविगेशन, इसमें ये नेविगेशन एन ए वी का मतलब हो गया नेविगेशन, तो इसका फुल फॉर्म लिख लेंगे navigation Indian constellation, navigation Indian constellation, ये नाविक है। पुराना नाम क्या था? इंडियन रीजनल सैटेलाइट सिस्टम जो है, नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम, जिसको नाविक कहा जाता है। तो इसमें जियो स्टेशनरी जो है, तीन जियो स्टेशनरी सैटेलाइट हैं, चार जियो सिंक्रोनस हैं, तो ऐसी सात सैटेलाइट्स का मिलकर इसको बनाया गया है और ये छत्तीस हज़ार किलोमीटर की ऊंचाई पर है। इसका कॉस्ट लगभग बताया गया चौदह सौ बीस करोड़ रुपए में हमने इस सैटेलाइट को डेवलप किया हुआ है और ये पंद्रह सौ किलोमीटर की बियॉन्ड जा सकती है। इसका एक्यूरेट जो है इंफॉर्मेशन देगी। तो अभी हमको और भी सैटेलाइट डेवलप करनी है, जैसे यूएसए का पूरा का पूरा बत्तीस या इकतीस सैटेलाइट का सिस्टम है, तो अभी हम सात सिस्टम, सात सैटेलाइट तक के सिस्टम पर पहुंचे हैं। तो नाम याद रख लेंगे Indian regional navigation satellite system, जिसको क्या कहा जाएगा, नेविगेशन इंडियन कॉन्स्टलेशन, तो I R N S या नाविक के नाम से इसको जानेंगे। इसके अलावा कुछ और भी इंटरेस्टिंग फैक्ट हैं इससे जुड़े हुए। तो जो अगर हम बात करें तो the official US DOD name for GPS is Navstar. जो यूएसए का नेविगेशन सिस्टम है उसका नाम क्या है, नवस्टार है। इसके अलावा the first GPS satellite was launch in nineteen seventy eight. पहला जीपीएस उपग्रह उन्नीस सौ अठहत्तर में लॉन्च किया गया था, किसके द्वारा, तो यूएसए के द्वारा। इसके अलावा all a full constellation of twenty four satellites were achieved in nineteen ninety four. मतलब पूरे चौबीस घंटे हर एक एक पोजीशन का जो है नेविगेशन हमने कब अचीव कर लिया, तो नाइनटीन नाइंटी फोर में किया। नाइनटीन सेवेंटी एट में सबसे पहले भेजा गया, जैसे इंडिया ने अभी भेजा है, तो ये इंडियन कॉन्स्टलेशन इंडिया के आसपास की इंफॉर्मेशन को निकालने के लिए काम कर रहा है, जिसमें सात सैटेलाइट यूज कर रही है। तो आगे चल के हो सकता है कि हमसे श्रीलंका मांगे, हमसे बांग्लादेश मांगे या भूटान जो है इस सैटेलाइट सिस्टम का यूज करे। तो हमने अभी जो है हमारे सात सैटेलाइट पर काम चला रहे हैं, लेकिन जब चालू हुआ था तब भी पूरे देशों में नहीं था, धीरे धीरे यूएसए ने फैलाया, तो आज पूरा इकतीस सैटेलाइट का सिस्टम हो चुका है। नाइंटी फोर में इसने चौबीस उपग्रहों का एक पूरा समूह प्राप्त किया था, तो नाइनटीन नाइंटी फोर में जाकर इसने पूरा का पूरा अर्थ को कवर करने के लिए चौबीस सैटेलाइट्स को यूज किया था। प्रत्येक उपग्रह लगभग दस वर्षों तक चलने के लिए बनाया गया है और प्रति स्थान लगातार बनाए जा रहे हैं और कक्षा में लॉन्च किए जा रहे हैं। तो जो भी सैटेलाइट बनाई जाती है, जो भेजी जाती है, जो आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करती है, कितने अमूमन सालों तक चलती है, तो दस साल तक आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर सकती है। उसके बाद फिर जो है स्पेस जो है, अ, मतलब कचड़े में बदल जाती है। तो उनका भी अभी कई तरह के मिशन चल रहे हैं जिनमें इस तरह के जो स्पेस गार्बेज है इनको कम किया जा रहा है। तो ऐसे कई सैटेलाइट्स के जो अवशेष हैं वो स्पेस में बढ़ते जा रहे हैं। इसके बाद अगर हम बात करें यहाँ जीपीएस सैटेलाइट वेट्स अप्रॉक्सीमेटली 2000 पाउंड्स, इनका वजन 2000 पाउंड होता है और लगभग जो है ये 17 फीट की होती हैं, मतलब जो सैटेलाइट है उनकी लंबाई 17 फीट होती है, जो कि सोलार पैनल्स के एक्सटेंडेड होती हैं। GPS satellite are powered by solar energy, लेकिन जब ऐसी स्थिति हो सूर्य ग्रहण की समय हो तो इनमें जो है ये बैटरीज को यूज करती हैं। Transmission power is only fifty watts और लेस, इनको जो ट्रांसमिशन पावर चाहिए होता है वो 50 वॉट या उससे कम में ही इनका काम हो जाता है। तो एक जीपीएस उपग्रह का वजन लगभग 2000 पाउंड होता है और ये सौर पैनलों के विस्तार के साथ लगभग 17 फीट का होता है। जीपीएस उपग्रह सौर ऊर्जा द्वारा संचालित होते हैं, लेकिन सूर्य ग्रहण की स्थिति के उनके पास बैकअप बैटरी होती है। ट्रांसमीटर शक्ति केवल 50 वाट या उससे कम में ही इनका काम हो जाता है। तो ये जो सारी चीज़ें थी आज हमने जीपीएस के बारे में डिस्कस करी हैं, तो इसको अच्छे से देख लेंगे। इसके अलावा कोई भी डाउट आएगा इन सोशल मीडिया हैंडल्स पे मुझसे जुड़ सकते हैं। इस लेक्चर की पीडीएफ यहाँ से आप डाउनलोड कर लेंगे, तो आप इस चीज़ में जो भी इश्यूज आ रहे हो उनको एक बार अच्छे से पढ़ लेंगे। तो मैं अभी अपलोड कर दूंगा, वहाँ से आप लोग इसको डाउनलोड कर लेंगे। तो होप सारी चीज़ें आप लोगों को क्लियर हो गई होंगी, समझ में आई होंगी। Thank you very much for watching this, have a great day.